नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं दीपंकर समद्दार, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। TRUST का REGISTRATION के बारे में और उसके BENEFITS के बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि लोगों का इंटरेस्ट है कि TRUST कैसे बनाते हैं, उसका REGISTRATION कैसे होता है और उसका BENEFITS कैसा होता है। और इसके बाद नेक्स्ट वीडियो भी बताने वाला हूं जिसमें डॉक्यूमेंटेशन और प्रोसेस आने वाला है। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमको कारण पता चलेगा तभी हम काम कर पाएंगे और कितने प्रकार के TRUST होते हैं ये भी हम जानेंगे। सबसे पहला TRUST REGISTRATION एक ऐसा प्रोसेस है जिससे हम लोग TRUST डीड, TRUST का मतलब होता है विश्वास, TRUST का एक डीड बनता है, विश्वास को पेपर में लिखा जाता है और उसको लीगलाइज करने के लिए उसका REGISTRATION का प्रोसेस है TRUST REGISTRATION। और ये काम क्या आता है, ये लीगल मीडियम है जो कि लॉफुल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सेटलर, इसका मतलब है जो संपत्ति देता है TRUST को ताकि वो दूसरों के काम आ सके, चाहे वो रिलीजियस पर्पस के लिए हो, एजुकेशन पर्पस के लिए हो, या फिर किसी और प्रकार से समाज के हेल्प करने या समाज सेवा से कनेक्टेड हो। और TRUST कौन से दिन से एग्जिस्टेंस में आता है, वैसे तो जब से आप बना लो TRUST को रजिस्टर्ड नहीं कराओगे तो अनरजिस्टर्ड TRUST रहेगा, और अनरजिस्टर्ड TRUST में क्या होगा, किसी से बात करते विवाद करते नहीं बनेगा। इसका मतलब ये कि वहां पर कोई भी लीगल डॉक्यूमेंटेशन या एग्रीमेंट को इफेक्ट नहीं दिया जा सकता। इसीलिए लीगल TRUST तभी से आएगा जब ऑथोराइजेशन उसको मिल जाएगा, कहां से, रजिस्ट्रार जो रजिस्टरिंग अथॉरिटी है उनसे। अब इंडियन कंटेक्स्ट में TRUST किसको कहते हैं ये आप जान लीजिए। सबसे पहला इंडियन TRUST एक्ट 1882 इसको डील करता है और सारे रूल्स रेगुलेशन हम लोग इंडियन TRUST एक्ट के बाद में इंडियन TRUST रूल्स जो है उसको हम लोग फॉलो करते हैं। Object of the TRUST is to ensure the seamless transfer of the trusters assets among the beneficiaries. जो पैसे लगाता है, जो पैसे डालता है या संपत्ति डालता है एक TRUST को, और TRUST के अंदर में जितने भी लोग रहते हैं वो उस संपत्ति को या उस पैसे को या फिर उस प्रॉपर्टी को वो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं या फिर यूटिलाइज करते हैं। किसके लिए? ये बेनिफिशियरीज, जिनके भी मदद के लिए यूज करते हैं उसको बेनिफिशियरीज कहते हैं। जो TRUST बनाते हैं और पैसे वहां पर डालते हैं उसको हम लोग ग्रांटर कहते हैं। और ट्रस्टी जो होता है वो ट्रस्टी पूरे प्रॉपर्टी को, एसेट्स को जिस तरीके से ग्रांटर ने कहा है वैसा वो इस्तेमाल करने के लिए उत्तरदायी उसको बनाया जाता है। जितने लीगल उत्तराधिकारी रहते हैं, लीगल रिप्रेजेंटेटिव रहते हैं, फैमिली मेंबर्स होते हैं, या फिर किसी दूसरे को अगर हम लोग को चैरिटी करना है तो वो चैरिटी TRUST के माध्यम से होता है। TRUST किस लिए TRUST बनाया जाता है? क्योंकि वो तो डायरेक्टली अपने पैसे से सीधा सीधा कर सकते हैं, लेकिन नहीं, TRUST का अगर फॉर्मेशन होता है तो उसको इनकम टैक्स में भी उसको उसके अगेंस्ट में छूट लिया जा सकता है, 12A का REGISTRATION लिया जा सकता है, 80G का REGISTRATION लिया जा सकता है, और उसमें छूट के विशेष प्रावधान है। वहां की संपत्ति को स्पेशली गार्ड किया जाता है। आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग अपने विल में अपने बच्चों के नाम पे संपत्ति को, जितने भी संपत्ति बनाते हैं, अगर उनके बच्चे नाबालिग हैं तो वो कुछ लोगों को ट्रस्टी बनाकर जाते हैं अपने विल में कि हमारी जो संपत्ति उसकी देख रेख करता कौन रहेंगे, फलाने लोग रहेंगे और इस TRUST के माध्यम से रहेंगे, और जब हमारा बच्चा बड़ा हो जाएगा तो उसको वो, क्योंकि वो बच्चा जो है बेनिफिशियरी है, उसको प्रॉपर्टी सौंप दी जाएगी, राइट। सर TRUST में माइक्रो फाइनेंस भी हो सकता है क्या, फाइनेंस का बिजनेस हो सकता है क्या? इस पे अगर आपको जानना है तो नीचे कमेंट में लिखना, क्योंकि हो सकता है कि इससे रिलेटेड मैं बात करूंगा। अब TRUST को इंडियन कंटेक्स्ट में सबसे पहले एक रिवोकेबल TRUST, रिवोकेबल मतलब जिस TRUST को खत्म किया जा सकता है, जिसको भंग किया जा सकता है। एक टेस्टामेंटरी TRUST होता है, इररिवोकेबल TRUST होता है। इररिवोकेबल TRUST मतलब जिसको किसी भी हालत में खत्म नहीं किया जा सकता, भंग नहीं किया जा सकता। चैरिटेबल TRUST रहता है जिसका मुख्य पर्पज ही चैरिटी करना होता है। जैसे मैंने बताया कि एसेट प्रोटेक्शन किसी लीगल हेयर के लिए अगर किसी व्यक्ति का प्रॉपर्टी है उसको एसेट प्रोटेक्शन TRUST भी कहा जा सकता है। स्पेंड थ्रिफ्ट एक टाइप ऑफ TRUST होता है और स्पेशल नीड्स का TRUST होता है जो विशेष जरूरतों के हिसाब से TRUST को बनाया जाता है। अब टाइप ऑफ TRUST को एक दूसरे कैटेगरी में समझते हैं, एक पब्लिक TRUST होता है, प्राइवेट TRUST होता है और एक पब्लिक कम प्राइवेट TRUST होता है। तो इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि जैसे ही आप बोलते हो सर मुझे TRUST बनाना है, इसमें माइक्रो फाइनेंस करना है, या फिर मुझे इसमें डोनेशन करना है, या फिर यहाँ पर ट्वेल्व एट्टी जी लेना है, मुझे फॉरेन से फंडिंग चाहिए, एफसीआरए registration लेना है, ये सारी चीज अगर आपको करना है तो आपको टाइप ऑफ TRUST पता रहना चाहिए। सबसे पहला देखते हैं private TRUST, right. Private TRUST refer to a legal arrangement created for the benefit of individuals. Private TRUST मतलब कुछ विशेष लोगों के फायदे के लिए ये बनाया जाता है या कुछ विशेष लोगों को यूज करने का अधिकार दिया जाता है, और ये पब्लिक चैरिटेबल TRUST से अलग होता है, राइट। वित्तीय सहायता के लिए, वित्तीय बेनिफिट के लिए कुछ लोगों के लिए बनाया जाता है जिसको ट्रस्टर बोलते हैं। Private TRUST doesn't serve a charitable purpose. Private TRUST charitable purpose के लिए काम नहीं आता, इसी कारण जहां पर चैरिटेबल या जनरल पर्पस नहीं होता वहां पर टैक्स बेनिफिट मिलने में थोड़ी सी असुविधा हो-, होती है। And its benefits are only accessible to designated beneficiaries. Such trust are bound to follow the provision of Indian Trust Act 1882। Indian Trust Act के हिसाब से बनता जरूर है, लेकिन कुछ लोगों के ही काम आता है। लेकिन पब्लिक TRUST क्या होता है, ये पब्लिक मतलब कोई भी व्यक्ति वहां उसका फायदा उठा सकता है। जैसे बालाजी, तिरुपति बालाजी जो TRUST है वहां पर कोई भी जा सकता है, कोई भी वहां पूजा कर सकता है, कोई भी वहां पर खाना खा सकता है, कोई भी वहां डोनेशन कर सकता है। पब्लिक TRUST है, किसी को रोका नहीं जा सकता। Unlike private TRUST, public TRUST do not function under Indian Trust Act. Public TRUST जो रहता है वो इंडियन TRUST एक्ट के अंतर्गत काम नहीं करता और ये चैरिटेबल और रिलीजियस पर्पस को सॉल्व करता है या फिर उनका मदद करता है। Such TRUST follows the general law. तो फिर अगर TRUST, TRUST एक्ट फॉलो नहीं करता तो क्या करता है, जनरल लॉ फॉलो करता है। Just like the private TRUST, these TRUST may be formed inter vivos by will. ये विल के द्वारा भी पब्लिक TRUST फॉर्म किया जा सकता है। अब अगर आज के डेट में माने कि रतन टाटा जी के पास में बहुत ज्यादा प्रॉपर्टी है और वो टाटा TRUST के जरिए बहुत सारा काम कर रहे हैं, तो Tata TRUST public, public TRUST भी है और वो हजारों लाखों लोगों का कैंसर के बीमारी का इलाज भी करते जा रही है, तो अपने विल के द्वारा अपनी सारी संपत्ति वो वहां पर डाल सकते हैं, right. Public cum private TRUST क्या होता है, जैसा पब्लिक और प्राइवेट दोनों का इसमें मिक्सचर है। इसमें क्या होता है, eligible for use their income for public as well as private purpose. इसका मतलब कुछ प्राइवेट के लिए भी यूज कर सकते हैं और पब्लिक के लिए भी यूज कर सकते हैं। यहाँ मिक्स कंसेप्ट है, मिक्स फंडा है। नेक्स्ट, this implies that beneficiary of such TRUST could be either public और प्राइवेट पर्संस और बोथ। इसका मतलब प्राइवेट लोगों के भी काम आ सकता है और पब्लिक के भी काम आ सकता है, राइट। नेक्स्ट है, अब फायदा जानेंगे, टाइप्स ऑफ TRUST आपने समझा, तो BENEFITS OF REGISTRATION हमको जानना जरूरी है कि क्यों कराए REGISTRATION। सबसे पहला, to involve in charitable undertakings. अगर आपको पिक्चर में देखना है कि भाई बदला ले रहे एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से और वहां पर नाम रखा हुआ है भगवान का सुमिरन करेंगे, ये फिल्म का नाम है, तो वहां पर फाइट वाला चीज तो हो नहीं सकता। अगर आप चैरिटी कर रहे हैं तो उसको बिजनेस में क्यों करोगे, उसको चैरिटेबल हेड में ही करना चाहिए। इसीलिए फायदा है अगर आप TRUST बनाते हो, राइट। ये TRUST और भी लोगों के फायदे के लिए हो सकता है, जहां पर नॉन एसेंशियल एसेट्स भी प्रोवाइड कर सकते हैं, जैसे स्टॉक्स और रियल एस्टेट। अब दूसरा फायदा क्या है, एक्सेसिबिलिटी टू टैक्स एग्जेम्पशन। अगर आप TRUST में आते हो तो फिर आपको टैक्स एग्जेम्पशन के लिए टेन ए फाइल कर सकते हो जिसमें ट्वेल्व ए का REGISTRATION मिल सकता है, टेन जी फाइल कर सकते हो जिसमें एट्टी जी का REGISTRATION मिल सकता है और आपको छूट मिल सकती है, राइट। और आपको एनजीओ कैटेगरी, जो एनपीओ कैटेगरी है, उस कैटेगरी में इनकम टैक्स आपको लेकर जाएगी ताकि आप वहां पर एग्जेम्पशन ले पाए। लेकिन आपको प्रूव करना पड़ेगा कि आप पब्लिक एट लार्ज का फायदा कर रहे हैं। TRUST are very useful in ensuring taxation relaxation on capital and income. इसका मतलब ये है कि अगर हम किसी भी प्रकार का खर्चा कर रहे हैं, चाहे रेवेन्यू नेचर का हो चाहे कैपिटल नेचर का हो, तो फिर वहां पर हमको टैक्स का छूट मिलता है। बहुत सारे टैक्स के झंझट नहीं होंगे अगर बेनिफिशियरीज के अगेंस्ट में हम लोग एक TRUST बना देते हैं, उसमें टैक्स इंप्लीकेशन बहुत लिमिटेड है, वहां पे कॉम्प्लिकेसी बहुत लिमिटेड है और बहुत सारे जगह पे आपको जीएसटी वगैरह देने की जरूरत नहीं। बहुत सारे टैक्सेस के पचड़ों से आप बच सकते हो। तीसरा, provide BENEFITS to financially aggrieved individual. जो फाइनेंशियली जिनको प्रॉब्लम है उनको फायदा आप पहुंचा सकते हो रजिस्टर्ड TRUST के माध्यम से। और इसके बाद एनकाउंटर मिनिमल लीगल हिंड्रेंसेस, जैसा मैंने बताया बहुत कम लीगल प्रॉब्लम आपको फेस करना पड़ेगा, क्योंकि इंडियन TRUST एक्ट 1882 के अनुसार सारे काम तो करेंगे, यहाँ लीगल प्रोटेक्शन TRUST को होती है, उसको अलग एंटिटी माना जाता है जिसको पूरा कॉन्ट्रैक्ट और एग्रीमेंट करने का अधिकार रहता है, और ये थर्ड पार्टी को भी अननेसेसरी क्लेम करने से रोकता है किसी भी लीगल TRUST में। पांचवा इंपॉर्टेंट फायदा है ensures legal coverage for the family wealth. जैसे मैंने बताया कि फैमिली के वेल्थ को किसी TRUST में रखा जा सकता है ताकि उसके बेनिफिशियरी को निश्चित समय में या लगातार समय में उनको दिया जा सके बेनिफिट। अगर आपने TRUST बना दिया और विल नहीं बनाया तो भी TRUST में प्रॉपर्टी ट्रांसफर करके उसमें अगर आप बेनिफिशियरी नियुक्त कर देते हैं कि इसके नाम पे आपको ये फायदा देना है तो भी आपका काम चल जाएगा। तो कोर्ट में विल की जरूरत यहां पर थोड़ी सी कम पड़ेगी। जैसा मैंने बताया कि लीगल टाइटल जो ट्रांसफर कर रहा है प्रॉपर्टी उसने TRUST में डाल दिया और उसमें बोल दिया कि मेरे बेटे के काम आना चाहिए, तो अगर उसने विल नहीं भी लिखा है तो भी क्योंकि वो TRUST की प्रॉपर्टी अब बन चुकी है और TRUST में ये गाइडलाइन आ चुका है कि उनका बेटा जो कि मिस्टर छोटा ए है, वो छोटा ए को वो प्रॉपर्टी मिलनी चाहिए, तो उनके पास वो जाएगी ही जाएगी, चाहे उसने विल लिखा हो चाहे उसने नहीं लिखा हो। Unlike probate, the trust act as a private agreement that skip the requirement of additional registration. किसी और प्रकार का प्रॉपर्टी को registration कराने का झंझट नहीं है और ट्रांसफर करने का झंझट नहीं है। जैसे किसी व्यक्ति के एक्सपायर होने के बाद में उनका प्रॉपर्टी को उनके जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है उनके नाम पे ट्रांसफर करने में पूरा खून निकल जाता है, पूरे कोर्ट के चक्कर लग जाते हैं या फिर अलग-अलग डिपार्टमेंट के चक्कर लग जाते हैं। अब कोई चक्कर नहीं लगेगा क्योंकि TRUST के पास ऑलरेडी आ चुका है। अब TRUST उनको फायदा देना या फिर उस प्रॉपर्टी को देने का डायरेक्ट अधिकार रखता है और इसमें कोई भी लीगल या कोर्ट का प्रॉब्लम नहीं आने वाला। The use of a trust can also avoid the economic adversity often encountered by surviving spouse even as waiting for grant. कई बार क्या होता है कि कोई व्यक्ति चला गया, उनकी प-, चला गया मतलब एक्सपायर हो गया, उनकी पत्नी को समय पर पैसे नहीं मिल पाते, समय पर सहायता नहीं मिल पाती, जो कि उनका ही है, उनके पति की प्रॉपर्टी है, वो झंझट खत्म हो जाता है जैसे ही हम लोग TRUST के थ्रू जाते हैं। जब भी कोई व्यक्ति है या उसकी फैमिली दूसरे देश में ट्रांसफर होते हैं या फिर चले जाते हैं, तो टैक्सेशन से बचने के लिए उस देश में TRUST बनाकर वहां पर सारी प्रॉपर्टी की प्रोसीड्स या राइट्स वहां पे ट्रांसफर कर सकते हो, जिससे क्या हो जाएगा कि सेफ गार्ड हो जाएगा फैमिली का जो एसेट्स है, राइट। तो ऑर्गेनाइजेशन फ्लेक्सिबल हो गई, आपके प्रॉपर्टी वहां पर चले गए, अब उस प्रॉपर्टी को आपका जो फैमिली मेंबर्स है उसको आराम से यूज कर सकते हैं। अगले वीडियो में मैं डॉक्यूमेंटेशन और कंप्लीट प्रोसेस आपसे डिस्क्राइब करने वाला हूं। बस आपको एक छोटा सा मेरा हेल्प करना है, नीचे comment करना, एक like करना और हो सके तो सब्सक्राइब और share जरूर करिएगा। आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना, तो बने रहेगा मेरे साथ। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।